ठेक से आप्ने भी नियूस सुनी होगी और य ये ड़ीं ED processes क्रीके दो क kwष नहीं जाने से तक्राइए उसमस कहले प्रिया नहीं नहीं कोई जानाएं चाहिए जिनके दौरह आपको इन तरीकी जो एप्स आपी एफ जाती फोन में कोई फाइल अगर प्रेजन्ट है उनको एक्सेस करने से वैल यह चीज काफी जदा सिंपल है और आपको यह वीडियो जरूर देखनी चाहिए अगर आप फाइल बचाना चाहते है अपने फोन के या कॉन्टेक्ट यह कोई भी चीज को प्रेवेंट करना चाहते है किस अननोन यह कोई एप को एकसेस करने से क्या ही चीज सब पुझाने के इस वीडियो में हम देखे रहे हैं टेकी टीवी तो इससे पहले हम आगे बड़े मैं आप से कहना चाहूंगे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकों को जरूर दबा दीजिए क्योंकि आप VIP बन सके हैं और सबसे पहले पास सके हमारे चैनल की नूटिफिकेशन्स विलिए पर फेस्बूक के एकसेस करने का आपके डाटा को यहाप मामला निकल के आए तब से वटसेप के को फांटर जो सेप्टेंबर में उन्होंने रिजाइन कर दिया था अभी रिसेंट यूज कर रहा है यहाप पर आपको डाटा को यूज कर रहा है अपकी डाटा को अप्लोड कर रहा अपने जो क्या यूज 것은 ए उसके लिए वैली यह कोई नहीं जानता तो शायद वो गलत तरीके से भी यूज कर सकता है तो यहाप इश चीज को प्रेवेंट करने के लिए एप को इंस्टॉल करें तो क्या क्या परमिशन यहाँ पर एप मांगेगी जिसके द्वारा आप एकसेस करवा सकते हैं कोई भी पर्टिकुलर चीज को एसमेस को फोन को टेलीफोन को कोई भी चीज को एकसेस करते हैं पर सबसे पहले अगर आपको परमिशन देनी पड़ती है उसके बिना वह वह बर्ट नहीं करेगी मतलब कि अगर आप एक्जामपल लें फेसबूक का तो फेसबूक अगर आपके फोन में एसमेस को रीड कर रहा तो वहाँ पर आजाएगा या फिर वह चीज वर्क नहीं करेगी जो वह पर्टिकलर परमिशन के बिना होई नहीं सकती है तो यहाँ पर परमिशन लेनी पड़ती है और यह परमिशन आपके फोन में पहले से ली जाती है चैसी आपको यह आप इंस्ट्रॉल करते हैं मान लि करते थे आगे नेक्ष्ण करने के चक्कर में क्या यूज सकते तो यहां पर अलाव-लाव करते ते जब यहां प्लेश्टॉर से कोई यूज करते है यूज करते तो आप देखते हो काफी प्रमिशन की लिष्ता आपके सामने आती है पर वहाँ पर हम नहीं देहन देते कि हम यहां पर यहां पर आपके फोन में इंस्टॉल हो जाती है उसके बाद आपने पर्मिशन दे दी और वह पर्मिशन देने के बाद क्या यूज़ करें आपके को आपके मैसिज को आपके फोन को इसको कोई नहीं जानता और यहां पर यहां पर फेस्बूक की क्या माना है कि उन्होंने पहले से अपने जब भी आप अकॉंट बनाते हैं उसके बाद आप देखते हों कि काफी लोग नहीं देखते हैं पर टर्म कंडिशन में लिखा हो होता है वह आपके डाटा को एकसे्स कर सकता है एक्षबस पर यहां पर टर्म कंडिशन को नहीं देखते हैं पर यहां पर अग जया पको हैप यहां पर एक्सस करने से किपर आप के फोन में आपके पूल करते हैं आपको लिस्ट ऊप्प लिए तो घाकल लिए थैसे आप को यूज़ करना जाते तो हम next search कर लेते और accept कर लेते और इस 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 निकल क्या है तो और भी apps आप से ऐसे permission लेके आपके data को leak कर सकते हैं तो simply कोई भी जैसे मैं Instagram की app खोल रहा हूँ setting के अंदर उसके बाद मैं गया install app में इंट्रोल अप में जाने के बाद मैं गया permission में permission में जाने के बाद वो list मेरे सामने आ गई है और इस list में निकल के आ रहा है कि यह app access कर रही है मेरे SMS को और मेरे telephone को well well यहाँ पर telephone को यहाँ पर क्या uses app का यह मैं नहीं जानता हूँ तो यहाँ पर simply जब इस app में कुछ ऐसे चीज़ ही नहीं कि वो मेरे telephone के access करता है ऐसे कोई option है नहीं ऐसे फीचर है नहीं तो यहाँ मैं क्यों permission दूँ उस app को उस telephone की चीज़ को access करने के लिए तो मैं simply यहाँ पर disable कर दूँगा उस option को खाली वो ही चीज़ enable करूँगा जो उस app को मुझे लगता है कि इसको यह जीज़ की जरूद है मतलब कि कोई Instagram की app है तो उसको simply जरूद होगी storage की कि आपके photos को card store करे और दूसरा यहाँ पर option होगा आपके location को यह आपके location का है जब आप photo click करते है और तीसरा यहाँ पर permission की जरूद होगी उसको camera की तो इससे ज़दा उस app को कोई जरूद नहीं है तो इससे ज़दा अगर आप कोई permission दे रहे है तो बिलकुली waste है वो उसको data क्या use कर रही है व यहाँ पर मैं access मान सकता हूँ क्योंकि simply SMS वहाँ रीट करता है code को simply SMS को आप access दे सकते हैं चाहे तो नहीं सकते है क्योंकि आप मैंने भी वहाँ मैसेज टाइप कर सकते हैं जो भी आपका code है तो आप खाली limited permission ही वहाँ पर दे बाकी सब permission वहाँ पर disable कर देजिए मान लेजिए कोई app है जो simply YouTube के कोई example है यूट्यूब अगर आपके telephone SMS की app को access मांगेगा तो आप क्यों देंगे आखिरकार ऐसा क्या यूज है जब हम यूट्यूब ऑपन करते हैं तो क्या ऐसा यूज है जो आपके permission मांगे इस चीज की क्योंकि हम जब भी यूट्यूब यूज करते हैं तो ऐसी कोई भी permission को आप disable कर सकते हैं कि वह apps उस चीज को आप एकसेस ना करें और आपका data बिल्कुल सेफ रहे तो आप इस तरीके से कुछ चीज यूज कर सकते हैं जो कि आपके phone में पहले से ही present है और आप simply वहाँ पर जाके setting के अंदर permission से आप select कर सकते हैं उन चीज़ों को जो आप नहीं तो यहाँ पर मैं Facebook के app यूज कर सकता है बिना किसी problem की कि वह मेरे telephone यहाँ पिर contact को read करेगी तो यहाँ पर ऐसी चीज़े आप कर सकते हैं तो यहाँ पर पहले यह Android काफी जाद secure बनाया जाता है कि आपको पहले permission देनी पड़ती है बनाने के बाद उसके बाद आप जब भी इंस्टॉल करेंगे फिर से वह पूछी जाए कि कि आप इस permission को अलाव कर रहे है और आपने अगर by mistake permission को अलाव कर भी दिया है तब भी आप authority होती है कि आप setting के अंदर permission को वहां से disable कर सकते हैं तो यहाँ पर सिंपली काफी जाद option दे रखे होते हैं तो आप इन चीजों के पसंद आए और साथ है लाइक जरू कर दीजेगा अगर आपको वीडियो कहीं पसंद है और नीचे कमेंट करके जरू बताएगा कि क्या लगता है आपके उनुसार जो फेसबूक का यह जो न्यू चल रहे है कि फेसबूक को लीक कर रहा है क्या यह सोची समझी कोई planning तो नह अगली वीडियो में